शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें तो जाहिर है तू भी मेरे साथ चलेगा सारा सामान बांध ले आपका हुक्म सर आखों पर लेकिन एक मस्वरा है कि हम आज रात नहीं कल सुभा जाएंगे मश्वरा नहीं मांगा मैंने हुक्म दिया है हुक्म की तामिल कर मेरा अंदेशा है कि आज रात जाना मुनासिप नहीं है आपने कहा था कि आपकी हिफाज़त करना मेरा फर्ज है इसलिए मेरी बात मानिये हम लोग आज रात नहीं कल सुभा जाएंगे तो क्या तु मुझे डराने की कोशिश कर रहा है रुकिये वे जुबान जानवर को नहीं मारते हैं तिलावर पे भूंकेगा तो मरेगा ठीक है हम हम आज रात में ही जाएंगे हम आज रात पेसे मारी हिर्माद प्रवार पेसे ही जाएंगे याएंगे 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 कि निकलो मेरे घर से इतना बड़ा नुकसान करने के बाद मैं तुम्हें यहां नहीं रहने दूंगी अब हम लोग खान है यहाई चोरा हे पे वहीं पे भीख मांगना और सोना दोनों माँ बेटी तेरी आई और तेरे लिए हमने जो कुछ भी सोचा था उसे ठोकर मार कर इस तरह कमजोर नहीं पड़ सकती तुम अभी बहुत सी जिम्मेदारिया निभानी है तुम्हें पहुत बर्दाश्च किया मैंने तुम्हें घर से निकालने का आपको कोई अधिकार नहीं है यह घर मेरे बाबा का है उन्होंने इसे बनाया था आपके पती ने नहीं और बाबा ने बेटे में और नहीं बेटी में किसी में कोई भेव नहीं किया तोनों का हक बराबर है ऐसा कहते थे वो इसलिए पूरे अधिकार के साथ मैं इस घर में रह सकती हूँ और जहां तक मेरी देखभाल का सवाल है कुलकर्णी सरकात लेहां काम करके मैं इतना कमा लेती हूँ कि अपना और अपनी बेटी का ख्याल में सालों से रखती आ रही हूँ इसलिए भूल कर भी ये मस सोचिएगा कि मैं अगर इस घर में रह रही हूँ तो आप मुझ पे या मेरी बेटी पे अत्याचार कर सकती है और हाँ मेरी बेटी की चीज़ों को दुबारा छूने की हिम्मत मत करना मेरे मन में परिवार वालों के लिए लिहांस था इज़त थी इसलिए मैंने ऐसा वैसा कुछ नहीं किया अब सिन्ना हम भाई बहन है और ना ननत भावी चलो और कितना वक्त लगाएगा फकेर क्या सुबह करके ही दम लेगा जी अभी आया क्या सुबह करके लेगा सबक सबूरी के ही जिसने सिखाए उसी की परिक्षा के ये पल है आज आए बदरा बुराई के ये जितने भी छाएं साई मेरे अच्छाई का जलबर साएं कश्ट जो अपार साईं हस के उठाएं मन में साई के क्या है कान जान पाएं ओं साई ओं साई ओं साई ओं साई ओं साई ओं जलदी करो और कितने वक्त लगेगा का दो लो बदा ह्ट जे खं साई ओं साई ओं साई ओं साई ओं साई जलबर साई ओं सा ओं साई आ कितने लो घं सादरियाग एड़े लेड़े ले लेड़े एड़े लेड़े कहते हैं कुट्टों को आने वाले संकट का अंदेशा हो जाता है ये सारे कुट्टी एक साथ रो क्यों रहें बड़ी अजीब बात है मेरा जी बहुत घबर आ रहा है इसा लग रहा है जैसे कुछ बुरा होने वाला है जलीए अजीब बात है अजीब बात है आखरी दिया भी पुझा दोंगा जिसे तुने रोशन किया है अजीब बात है अजीब बात है अजीब बात है अजीब बात है इसे भी मैं पुछा ही देता हूँ पॉनी खतम तुने बुछाने के लिए अजीब बात है अजीब बात है क्योंकि यहां से जाने का बहुत दुख हो रहा होगा तुझे नहीं यह बात अलग है कि मुझे इस जगा और यहां के लोगों से बहुत प्यार है लेकिन पहरागी बंधन नहीं जानते यह तो बहुत अच्छी बात है कम सकम मेरे दूसरे शागिर्दों के मानिंद अपने परिवार वालों से मिलने के लिए मुझे छोड़कर भागेगा तो नहीं रतनाकर जेट मैंने अपना वादा पूरा किया अब तुम्हारी बारी है चल अरे चल अरे चल अरे चल अरे चल अरे चल अरे चल चंदू जानते हो पुरानी हवेली के पास जो बरगत का पेड़ था वो कल रात अचानक सूख कर जड समेत गिर पड़ा क्या बात कर रहे हैं वो तो मेरे पुर्खों के समय से था इतने सालों में कोई अंधी तुफान ना गिरा सका उसे इनने देखके ऐसा लग रहा है जैसे शिरडी छोड़कर जा रहे हो हाँ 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 ही दिएक अना चलना, किसी अनिष्ट की और संकेत कर रहा है। रातों रात पॉदा सोख जाये, ऐसा संबाब नहीं। आई गर्मी बहुत बढ़ गई है, और हो सकता है, पहले से ही कीडे लग गए हूँ, इसने ध्यान ना दिया। कल रात मौसम भी बहुत खराब था, आप लोग बेवजा परिशान हो रहे हो। आप कुछ भी कहिए, कल रात से मुझे अजीब सा लग रहा है। वाईजा परिशान होने की कोई ज़ुरत नहीं है, जहाँ जीवन है, वह नाश्वर तो हो गाई। आप लोग यहाँ? हम आपसे ही मिलने हैं, अप्पाजी। पता नहीं, आपने गौर किया है या नहीं। हमारे शेड़ी में बड़ी विच्चेत्र से गटना है हो रही हैं, अप्पाजी। रात से सामान उठाये चल रहा है, ठकावत का नामों निशान नहीं है चेहरे पे। किस बिट्टी का बना है ये। दिखता कमजोर है पर है नहीं। मुझे ऐसे ही बंदी की जरूरत थी। क्या हुआ? हाँ? हाँ? हाँ करना मेरी जिम्मेदारी है। दौर का माई चलते हैं। हम सब के मन को वहीं शान्ती मिलती हैं। बाइजाक का बिलकुल ठीक कह रही है। और हम सब के मन में भी यही विचार आया था। लेकिन वहाँ दौर का माई में वह दिलावर होगा। बस यही सोच कर रहा हमने अपना निश्य बदल दिया। दिलावर का भय इस गाउं के हित्से तो बड़ा नहीं है। बाइजा सही कह रही है। सही है जो इस सेती का सही आकलन और अनुमान लगा सकता है। चलिए कर दो इस नहीं है। सही बड़ी पार आस पार आस पार आस कर दो कर दो मेरा साइ कहा है वहाँ गए हो मेरा बेटा हूँ नही नहीं ऐसा नहीं हो सकता मुझसे भाहाँ दा किया था उसने मुझे चोड़ के नहीं जा सकता कावे मेरा बेटो साइ शाइ साही नहीं जा सकता, वो मुझे छोड़कर नहीं जा सकता, साही कहा है तुम बाइजामा, आपकी तकलीफ का अहसास है मुझे मुझे बादा किया था, साही कहा गया मेरा फिर्टे साही यह ऐसा नहीं हो सकता, साही ने पुछ से बादा किया तो वो मुझे छोड़कर नहीं जा सकता पाइजा, साही वापस आ जाएगा, तुम जित्ता हमकर क्या हुआ? साही कहा है? साही नहीं है, पताने साही कहां चले गए कल साही ने मेरी मदद की थी, अन्यवाद बोलने आई थी उन्हें, साही, साही हम सब मिलकर साही को डोड़ेंगे, नए, साही नहीं जा सकता सुनो, साही ने मुझे इशारा दिया था, कि वो सफेद भूत, मतलब दिलावर जल्दी शेड़ी छोड़कर जा रहा है आप सब लोग बेकार में परिशान हो रहा है, हो सकता है, वो उससे ही छोड़ने गया हो साही उसे छोड़के लौट आएगा आप हमेशा यहां आती रहना, बले ही मैं यहां रहूं यहां रहूं यहां ना रहूं अगर ऐसा होता है, तो साही अपना सामन छोड़कर चले जाते, लेकर नहीं लेकिन गाव में जो अवशुम घटनाए घट रही है, उसका क्या? हम यह बात चुना, अवश्य करने चाहिए कि साही किसी मुसीबट में नहीं है, आप सही कह रहे है, मुझे उस दिलावार पर बिल्कुल भरोसा नहीं, कहीं उसने ही तो कोई गड़बड नहीं की, चलिए हम सब मिलकर साही को ढूंगते हैं, चलिए पाइसा, आप चिंता मत कीजिए, साही को कुछ नहीं हुआ है, चानतियों मैं, चानतियों के वो कुषल है, वो अच्छा है, लेकिन वो शिरडी छोड़कर चला गया, उसे ढूंने का कोई फाइदा नहीं है, माँ, मैंने बहुत तक्लिफ दी है तुमे, बहुत दर्दी आए, हो सके तो मुझे प्नाफ कर देना, रुक्तियों गए, चानो! कि अच्छा है, बहुत पेजिए दो! अजय में पार शुद्ध भागेर, शुन अब हम लोग यहां इस जरख्त के नीचे आराम करेंगे आपको भूख लगी होगी, खा लीजिये कुछ अब जा कर पानी का इंद्जाम कर, लेकिन इस जंगल में पीने का पानी मिलना ना मुम्किन है क्यों, तुझे तो सब पता है ना इस जंगल के बारे में, तुझे लोगों से कहता भी है, कि कोशिश करने पे सब मुम्किन है तो जा, डूंड, डूंडें से मिल जाएगा पानी यहाँ पे तो चार अम्रोथ थे, फिर एक कहा गया? यह तो मेरी बेटे की आवाज है, शायद मेरा बेटा मुख्सीबत में है हे, चलो जल्दी तेरी इतनी हिम्मत कि तो चोह ही करता है कौन है वो नामुराज, जो भुष्दिलों की तरह छपकर वार कर रहा है हिम्मत है तो सामने आओ मेरी नजदीक मताना, उन्जे छूने की कोशिच मात करना तेरा हाथ जरूर कटेगा रुकिये तू कौन है हम यात्री है, जंगल के रास्ते गुजर रहे थे जान बूच कर हम किसी को नुकसान नहीं पहुचाना चाहते थे लेकिन कर दो